इस एपिसोड की शुरुआत होती है हम देखते हैं गस्टल को, जो कि यहाँ पे Seiichi और सारी के सामने चड्डी पहन के नाच रहा होता है। तो Seiichi कहता है, ये सब तुम्हें हमारे सामने करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जब हम खाना खा रहे हो। गस्टल फिर से कहता है कि तुम्हारे पास कोई घोड़ा नहीं है ना, तुम्हें पता है घोड़ा कितना ज़्यादा कीमती होता है एक हाई रैंकिंग एडवेंचर के लिए। वो घोड़े के साथ कहीं पे भी ट्रैवल कर सकता है, घोड़े काफ़ी ज़्यादा काम के हो सकते हैं, घोड़ों के साथ तुम काफ़ी दूर दूर तक ट्रैवल कर सकती हो। तो ये लो सर्टिफिकेट और जाके एक घोड़ा खरीद के लाओ। Seiichi इसकी बात मान जाता है और घोड़े खरीदने की शॉप के यहाँ पे चले जाता है, जहाँ पे वो इसके शॉपकीपर से कहता है कि आप मुझे घोड़ा बेच सकते हो। तो यहाँ पे शॉपकीपर कहता है क्या तुम रॉयल कप में एंटर कर रहे हो? Seiichi कहता है वो क्या होता है? शॉपकीपर इसे बताता है कि ये घोड़ों जैसे क्रिएचर्स की रेस होती है, जिसे जीतने के बाद तुम्हें काफी बड़े प्राइस मिलते हैं। ये शॉपकीपर फिर से घोड़े दिखाने लग जाता है जो कि अलग अलग क्रीचर्स होते हैं। ये फिर उसे एक ऐसा घोड़ा दिखाता है जो कि एक ही बार से मर सकता है, तो ये इसे संभाल के रखने के लिए कहता है, पर जैसे ही वो इसके ऊपर एक हमला करता है वो वहीं पे धाराशाही हो जाता है, यानी कि मारा जाता है। शॉपकीपर इसे बताता है ये बेवकूफ घोड़े होते हैं, इसी वजह से ये जल्दी मारे जाते हैं। तो Seiichi ने दूसरा घोड़ा दिखाने के लिए कहता है, तो शॉपकीपर इसे एक घोड़ा रिकमेंड करता है। वो कहता है ये घोड़ा काफी ज्यादा अच्छा है, पर Seiichi कहता है ये तो एक डोंकी है। और जैसे ही ऐसा कहता है वो डोंकी इसके ओनर को मारने लग जाता है, वो उसे बहुत बुरी तरह मारता है। तब यहाँ पे Seiichi का एक और स्किल एक्टिव हो जाता है जिसमें वो किसी भी जानवर की लैंग्वेज समझ सकता है, और वो सुनता है कि वो डोंकी उसके ओनर को कह रही होती है कि तुम अपने गंदे हाथों से मुझे कभी भी मत छुआ करो। जिसके बाद ये डोंकी Seiichi से पूछती है कि आखिरकार वो है कौन। Seiichi इसे अपना नाम बताता है और कहता है वो एक अच्छा इंसान है, पर ये डोंकी इसके ऊपर हमला कर देती है। पर इससे पहले कि इसका हमला Seiichi को लगता है, Seiichi से पकड़ लेता है और दोनों हाथों से ऊपर उठा देता है। तो ये Seiichi के सामने झुक जाती है और कहती है मुझे माफ कर दो जो भी मैंने तुम्हारे साथ किया। ये डोंकी फिर अपना नाम लूनो ने बताती है और Seiichi को अपने मास्टर के तौर पर एक्सेप्ट कर लेती है। Seiichi भी इसे खरीद लेता है, जिसके बाद ये दोनों मार्केट के यहाँ पे आ जाती है, जहाँ पे Seiichi इसे डम्पलिंग खरीद के देता है और ये दोनों उसे खाने लग जाते हैं। तभी Seiichi देखता है जिस लड़की से इसने पेंटिंग खरीदी थी उसे एक लड़का परेशान कर रहा होता है, तो ये इसे बात करने के लिए चले जाता है, पर वो लड़का कहता है कि आउटसाइडर्स को इससे दूर रहना चाहिए। तभी ये लड़की Seiichi को पहचान जाती है और इसे बताती है कि दरअसल ये वही आदमी है जिसने इसकी पेंटिंग खरीदी थी। ये लड़का कहता है कि मैं तुम्हें कितनी देर से कह रहा हूँ कि तुम्हें पेंटिंग कॉम्पिटिशन में हिस्सा लेना चाहिए, इसी वजह से इस आदमी ने भी तुम्हारी पेंटिंग खरीदी है, क्योंकि उसे तुम्हारी पेंटिंग काफी ज्यादा अच्छी लगी। ये लड़का फिर Seiichi पूछता है कि आखिरकार उस पेंटिंग में तुम्हें क्या खास दिखा, तो Seiichi कहता है वो पेंटिंग काफी ज्यादा अच्छी थी। जिसके बाद ये लड़का इसे पूछता है क्या तुमने मेरी पेंटिंग खरीद रखी है। ये फिर इसे अपनी पेंटिंग भी दिखाता है जो कि ट्रायंगल होती है, पर Seiichi कहता है ये तो एक ट्रायंगल है, मुझे माफ करना, ये ज्यादा अच्छी पेंटिंग नहीं है। जिसके बाद ये लड़का इस लड़की से बात करने के लिए जाता है और कहता है कि प्लीज मैं तुमसे भीख मांगता हूँ, तुम्हें पेंटिंग कॉम्पिटिशन में जाना चाहिए, तुम्हारी पेंटिंग काफी ज्यादा अच्छी है। तभी Seiichi कहता है कि मैं भी रॉयल कप में एंटर कर रहा हूँ, पर ये लोग कहते हो तो काफी ज्यादा खतरनाक है, तुम वहां भी मारे भी जा सकते हो।
पर Seiichi कहता है कि मैं झूठ बोलूंगा अगर मैं डर नहीं रहा हूँ, पर मैं फिर भी इस कप पे हिस्सा लेना चाहता हूँ। तो यहाँ पे ये लड़का इसे बताता है उस रेस का जो फिफ्थ विनर होगा उसे एक स्वादिष्ट फिश मिलेगी जो कि काफी ज्यादा डिलीशियस होती है। तो यहाँ पे लुलुने कहती है कि मास्टर हम दोनों को उसमें एंटर करना चाहिए क्योंकि वो फिश मुझे काफी ज्यादा डिलीशियस लग रही है। तो Seiichi इसकी बात मान जाता है। फिर हमें रेस के दिन यहाँ दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं कि काफी सारे रेसर्स आए होते हैं, साथ ही साथ यहाँ पे काफी सारा क्राउड भी होता है। जहाँ पे जो यहाँ के अनाउंसर होती है वो इन सबको बताती है कि फर्स्ट और सेकंड प्राइज क्या है। जो सेकंड प्राइज होती है वो वेलकरीज की फोटोज होती है जो कि काफी ज्यादा हॉट होती है, और जो फर्स्ट प्राइज होती है वो होती है एक दिन वेलकरीज के साथ वक्त बिताना। इन सबको फिर बताया जाता है इन्हें पूरे ग्राउंड को एक चक्कर मार के दोबारा से यहाँ पे आना और रास्ते में बीच में रेसर्स एक दूसरे के ऊपर हमला भी कर सकते हैं, जिसके बाद इन सब की रेस चालू हो जाती है। जहाँ पे हम देखते हैं Seiichi को, जहाँ पे यहाँ पे जो लुलुने होती है वो काफी ज्यादा थक चुकी होती है। Seiichi उससे पूछता है कि आखिरकार उसे क्या हुआ। लुलुने इसे बताती है कि कल रात और आज सुबह उसने खाना ही नहीं खाया क्योंकि वो मछली खाना चाहती थी। तो Seiichi कहता है कि ऐसी बात है तो फिर ठीक है। ये फिर यहाँ पे फ्रूट ऑफ एवोल्यूशन निकाल लेता है और लुलुने को दे देता है। वो कहते हैं तुम ये खा लोगी तो तुम्हारे अंदर ताकत आ जाएगी, और लुलुने उसे खा लेती है। वहीं पे हमें बाकी रेसर्स को दिखाया जाता है जो कि काफी तेज से गोल की ओर बढ़ रहे होते हैं। तभी इनके सामने एक भेड़ियों का झुंड आ जाता है और साथ ही साथ इन भेड़ियों का लीडर भी, जिन्हें देख के ये काफी ज्यादा डर जाती है क्योंकि ये वुल्फ काफी ज्यादा ताकतवर होते हैं और चाहकर भी ये इन्हें हरा नहीं सकते और ये सब एक जगह रुक जाते हैं। तभी यहाँ पे Seiichi आ जाता है और लुलुने की स्पीड काफी ज्यादा तेज होती है। वो इतनी तेज होती है कि वो एक ही जंप से सभी वुल्फ को दूर कर देती है, जिसके बाद इसका मुकाबला सबसे ताकतवर वुल्फ से होता है, यानी कि वुल्फ के लीडर से। पर फ्रूट ऑफ एवोल्यूशन खाने की वजह से लुलुने के अंदर सुपर सेन जैसी पावर आ चुकी होती है, जिसकी मदद से ये इस वुल्फ को मार गिराती है, वो भी एक ही लात से। जिसके बाद ये लोग एकदम सेफली लैंड कर जाती है और आगे बढ़ जाते हैं अपने रेस के लिए। और इन दोनों का ऐसा देख के बाकी रेसर्स इनसे हार मान जाते हैं और इन दोनों को फर्स्ट प्राइज मिल जाता है, जिससे ये लोग काफी खुश होते हैं। पर लुलुने नहीं, वो कहते हैं कि मुझे मछली खाना था, मैं फिफ्थ नंबर पर आना चाहती थी, आखिरकार मैं फर्स्ट नंबर पे कैसी आ गई। पर Seiichi से समझाता है कि दुनिया में काफी ज्यादा डिलीशियस चीज है, उस फिश के अलावा भी लुलुने काफी सारी चीजें खा सकती है, तो उसे चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, वो जरूर से उसे डिलीशियस चीजें खिलाएगा। लुलुने को Seiichi की ये बात काफी पसंद आती है, जिसके बाद वो उसे गले लगा लेती है। पर तभी ये एक लड़की में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। पर ये देख के Seiichi काफी हैरान हो जाता है, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि आखिरकार ये सब हो क्या रहा है। उसे पता होता है कि ये लुलुने होती है। Seiichi समझ जाता है ये फ्रूट ऑफ एवोल्यूशन खाने की वजह से हुआ है। तभी यहाँ पे अल्टेरिया आ जाती है जो कि इससे पूछती है कि आखिरकार ये सब यहाँ पे चल क्या रहा है। Seiichi से बताता है जैसा वो सोच रही है वैसा बिल्कुल भी नहीं है, दरअसल ये लुलुने है, पर वो उसकी बात बिल्कुल नहीं सुनती और वो Seiichi को बहुत ही बुरी तरह मारती है। जिसके बाद सारिया यहाँ अल्टेरिया को समझाती है कि ये सचमुच लुलुने है, पर यहाँ पे अल्टेरिया इसकी बातों का विश्वास नहीं कर रही होती है। तो यहाँ पे ये गोरिल्ला में ट्रांसफर हो जाती है और कहती है कि इसने भी फ्रूट ऑफ एवोल्यूशन खाया था, जिसके बाद ये इंसान बन गई। अल्टेरिया को फिर इनकी बातों पर यकीन आ जाता है और वो लुलुने को अपने साथ ले जाती है, जिसके बाद वो उसे नए कपड़े दिला देती है। तभी इनके सामने कोई आ जाता है और ये होती है बैलकरीज के यहाँ से। ये लोग कहते हैं कि हम यहाँ पे Seiichi को ढूंढने के लिए आए हैं।
इन दोनों लड़कियों का नाम लॉर्ना और एस्टेरिया होता है और ये दोनों Seiichi को कहते हैं कि हम तुम्हें यहाँ पे लेने के लिए आए हैं। Seiichi कहता है कि आखिरकार मैंने क्या किया। ये दोनों कहते हैं कि हमें ऑर्डर मिले तुम्हें रॉयल पैलेस के यहाँ पे ले जाने के लिए। वहीं पे हमें डीमन लॉर्ड कैसल के यहाँ पे दिखाया जाता है, जहाँ हम देखते हैं सभी डीमन लॉर्ड के सर्वेंट्स को, जो कि यहाँ पे डीमन लॉर्ड की बेटी का इंतजार कर रहे होते हैं, साथ ही साथ एक खास सर्वेंट को जिसका नाम क्री होता है। तभी यहाँ पे डीमन लॉर्ड की बेटी लूटिया आ जाती है, जो कि इन सबको कहती है कि तुम सबका शुक्रिया यहाँ पे आने के लिए, तुम सबको मैंने इस यहाँ पे इसलिए बुलाया क्योंकि मैं तुम सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात करना चाहती हूँ। दरअसल मैंने फैसला किया है कि हम विम्ब्रंग किंगडम के साथ अलायंस जोड़ लेंगे। तभी यहाँ पे क्री कहता है कि अगर हमने ऐसा किया तो हम डीमन लॉर्ड का बदला नहीं ले सकेंगे। और आपको क्या लगता है डीमंस इतनी आसानी से इस चीज को एक्सेप्ट कर लेंगे? वो इंसानों के दुश्मन है, पर इसकी ये बात से कोई भी एग्री नहीं करता और उसे यहाँ से बाहर निकाल दिया जाता है और डीमन लॉर्ड की बेटी को सपोर्ट करने के लिए सभी राजी हो जाती है। पर यहाँ पे क्री अभी भी काफी ज्यादा गुस्से में होता है, वो अकेले ही फैसला कर लेता है चाहे जो हो जाए वो इंसानों के साथ ये अलायंस बिल्कुल भी होने नहीं देगा। वहीं पे हमें दिखाया जाता है Seiichi को, जहाँ पे एस्टोरिया उसकी जो हथकड़ी है वो खोल देती है और ये लोग रॉयल पैलेस को इसे यहाँ दिखाने लग जाते हैं। लॉर्ना फिर से इनकी ट्रेनिंग ग्राउंड दिखाती है जहाँ पे ये लोग ट्रेनिंग करते हैं। तब यहाँ पे एस्टोरियो से बताती है कि Seiichi उधर देखो, ये एकदम परफेक्ट टाइमिंग है। एस्टोरियो से लुइस के बारे में बताती है जो कि इनकी लीडर है और वो काफी ज्यादा ताकतवर है। वो यहाँ पे प्रैक्टिस कर रही होती है। वो एक ही वार से यहाँ पे जितनी भी लड़कियां होती है उन सभी को धाराशाही कर देती है, कोई भी इसके सामने नहीं टिक पाता। ये काफी ज्यादा ताकतवर होती है। जिसके बाद यहाँ पे लुइस आ जाती है जो कि Seiichi से बात करने लग जाती है। Seiichi कहता है कि तुमसे मिलकर खुशी हुई। Seiichi फिर इसे हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ा देता है, पर लुइस उसे तलवार पकड़ा देती है और कहती है कि चलो प्रैक्टिस करते हैं। पर Seiichi कहता है कि मैं इतना अच्छा नहीं हूँ उसमें। पर लुइस कहती है कि तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है, ये वुडन स्वॉर्ड है, तुम्हें इससे ज्यादा लगेगी नहीं। वहीं पे हमें Seiichi के Classmates को दिखाया जाता है जिन्हें अचानक से बारबाडोर मैजिक एकेडमी के यहाँ पे transfer कर दिया जाता है। साथ ही साथ हम उसके दोस्तों को भी देख पाते हैं। सीन फिर दोबारा से Seiichi के यहाँ पे जाता है जहाँ पे हम देखते हैं लुइस यहाँ पे Seiichi के ऊपर हमला कर रही होती है, पर Seiichi सिर्फ एक ही वार से लुइस की जो तलवार है उसे हवा में उड़ा देता है और लुइस के ऊपर अपनी तलवार रख देता है और कहता है कि तुम हार गई। और लुइस ऐसे ही करती है, वो हार मान जाती है। ये फिर Seiichi को कहती है कि मैं आपको मास्टर कह सकती हूँ क्या? Seiichi कहता है कि इसका मतलब क्या है, पर लुइस इसकी बात नहीं सुनती। ये कहती है कि आज से आप मेरे मास्टर हुए। Seiichi से पूछता है क्या तुम मुझे इसे क्लियरली एक्सप्लेन कर सकते हो यहाँ पे क्या हो रहा है? तभी यहाँ पे एस्टीरियो आ जाती है जो कि कहती है कि Seiichi मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, क्या तुम मेरे साथ आ सकती हो? ये दोनों फिर एक रूम के यहाँ पे आ जाते हैं जहाँ पे एस्टीरियो से बताती है कि लुइस बचपन से ही काफी ज्यादा जीनियस है स्वॉर्डमैनशिप में, वो काफी ज्यादा टैलेंटेड है इस चीज में। Seiichi कहता है कि हाँ उसके हमले देख के मैं समझ गया था कि वो काफी ज्यादा टैलेंटेड है, उसके हमले अगर किसी आम आदमी को लगे तो वो तुरंत ही मारा जाएगा। तब यहाँ पे एस्टीरियो से बताती है कि अगर वो एक बार किसी स्वॉर्डमैनशिप को देख ले तो खुद ब खुद उस टेक्निक को सीख लेती है। तभी यहाँ पे लुइस आ जाती है जो कि Seiichi का शुक्रिया करती है। Seiichi कहता है कि आखिरकार तुम मेरा शुक्रिया क्यों कर रही हो? ये इसे बताती है कि उसने उसे बचाया है। दरअसल वो बचपन से हमेशा अकेली रहती थी और अकेली प्रैक्टिस किया करती थी, क्योंकि वो एक जीनियस बच्ची थी, इसी वजह से उसके हमले कोई भी आम सोल्जर नहीं सह पाता था। वो कुछ ही देर बाद गिव अप कर देते इसके साथ ट्रेनिंग करने के लिए। इसी वजह से जब वो बड़ी हुई तब भी वो अकेली थी क्योंकि वो सबसे ज्यादा ताकतवर थी।
पर आज Seiichi ने लुइस को हरा के उसकी जान बचा लिया और उसका अकेलापन भी दूर कर दिया है। तभी यहाँ पे एक मेड आ जाती है जो कि कहते हैं कि योर मैजेस्टी को किसी ने पॉइजन दे दिया है। ये बात सुन के लुइस सभी को अलर्ट होने के लिए कहती है और उस इंसान को पकड़ने के लिए कहती है जिसने किंग को पॉइजन दिया है। तभी यहाँ पे Seiichi कहते हैं कि मैं भी तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ, पर लुइस से कहती है कि वो जगह काफी खतरनाक है, तुम्हारा यही रुकना सेफ रहेगा। Seiichi इसकी बात मान लेता है, पर वो अपनी ताकत का यूज करके उस पर्सन को ढूंढ निकालता है जिसने किंग को अभी अभी पॉइजन दिया है। पर Seiichi को पता चलता है कि जो असैसिन है वो तो सिर्फ एक बच्चा है जो कि सिर्फ आठ साल का है, जिसके बाद वो Seiichi के सामने आ जाता है। Seiichi कहता है कि आखिरकार तुम हो कौन, आखिरकार तुमने किंग के साथ ऐसा क्यों किया? पर वो इसकी बात नहीं सुनता, वो इसके ऊपर हमला कर देता है, पर Seiichi इसके हमलों को रोक देता है और इसी के वेपन का यूज करके इसे एक जगह अटका देता है। पर ये यहाँ पे निकल जाती है और हम देखते हैं ये एक लड़की होती है जो कि एक डेमी ह्यूमन होती है। ये Seiichi के ऊपर हमला कर देती है, पर Seiichi अपनी ताकत का यूज करके इसे यहाँ पे बेहोश कर देता है। तभी यहाँ पे वैल्करीज आ जाती है जो कि ये देखे कि एक बच्चे असैसिन थी, ये काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। तभी यहाँ पे लुइस यहाँ पे लोर्ना को कहती है कि इस बच्चे को जब होश आ जाए तो तुम उससे पूछताछ कर लेना कि आखिरकार इस बच्ची को यहाँ पे किसने भेजा था। Seiichi फिर इनसे पूछता है क्या योर मैजेस्टी ठीक है, पर लुइस इसे बताती कि योर मैजेस्टी अब कभी भी नहीं उठने वाले। Seiichi पूछता है कि आखिर उन्हें क्या हुआ। लुइस इसे बताते कि इस लड़की ने जिस वेपन से उनके ऊपर हमला किया वो एक कर्स वेपन था और वो कर्स इस दुनिया का सबसे भयानक कर्स है। अगर इस वेपन से किसी के ऊपर भी हमला किया जाता है तो एक इंटरनल स्लीप में चले जाते हैं और वो कभी भी नहीं उठते। तो Seiichi यहाँ पे लुइस को कहता है क्या तुम मुझे किंग के यहाँ पे ले जा सकते हो, शायद से मैं इस चीज का सॉल्यूशन ढूंढ निकालूं। जिसके बाद ये किंग के यहाँ पे चले जाता है, पर ये देखता है ये तो रांजी होता है जो कि इसे कैफे के यहाँ पे मिला था। Seiichi समझ जाता है कि यही किंग थे। जिसके बाद यहाँ पे लुइस यहाँ पे अपने बड़े भाई से इसे मिलाती है जो कि एक हीलर होता है। यहाँ पे ये कहता है कि मैंने योर मैजेस्टी के ऊपर सारी चीजें करके देख ली, पर फिर भी मैं योर मैजेस्टी को नहीं बचा पाया। अब हमें तुम्हारी ताकत की जरूरत है Seiichi, प्लीज योर मैजेस्टी को बचा लो। इस कर्स का इस दुनिया में इलाज बिल्कुल भी नहीं होता। पर Seiichi पूरी कोशिश करता है कि इस कर्स को योर मैजेस्टी के ऊपर से हटा दे और वो ऐसे ही करता है। वो थोड़े फोकस करने के बाद इस कर्स का सॉल्यूशन ढूंढ निकालता है और कुछ ही देर बाद यहाँ पे रांजे को होश आ जाता है जो कि कहता है कि Seiichi तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। तो यहाँ पे लुइस का भाई उसे सब कुछ बता देता है। जिसके बाद रांजे कहता है कि Seiichi जो तुम मुझसे चाहो वो मांग सकते हो क्योंकि तुमने मेरी जान बचाई है। पर Seiichi कुछ भी नहीं मांगता। जिसके बाद हम देखते हैं ये दोनों यहाँ पे हॉट स्प्रिंग के यहाँ बैठे होते हैं और मजे कर रहे होते हैं। हमें फिर सभी लड़कियों को दिखाया जाता है जहाँ हम देखते हैं ये हॉट स्प्रिंग के यहाँ पे नहा रही होती है, जहाँ पे अल्टेरिया से से पूछती है क्या तुम्हें Seiichi के बारे में फिक्र नहीं है क्योंकि वेलकरिस उसे अचानक से उठा के ले गई, क्या पता वो एक कौन नई लड़की को यहाँ पे ले आए। सारी ऐसे कहते कि जब तक Seiichi खुश है तो ये खुश है, तो वो कितनी भी लड़कियों को ले आए उसे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता। सीन फिर कैसर किंगडम के यहाँ पे जाता है जहाँ पे हम देखते हैं जाकिया को जो कि पूछता है कि ये बात सच है कि आपने हीरोज को बार बार और मैजिक एकेडमी में भेज दिया है। किंग कहता है कि हाँ मैंने ऐसा किया है, तो तुम्हें उससे क्या। तो यहाँ पे जाकिया कहता है कि आखिरकार आप ये सब हीरोज के साथ कैसे कर सकते हो। किंग ऐसे कहते हैं कि हीरो सैक्रिफाइसल चीज के अलावा और कुछ भी नहीं है, तभी हमने उन्हें यहाँ पे बुलाया है।
तो यहाँ पे जाके इनसे कहता है कि जब क्या होगा, जब हीरोज हमारे खिलाफ अपनी ताकत को यूज करके हमें मारना चाहेंगे तो। तो मैजिशियन कहता है कि उन सबको मैंने स्लेव्स वाले ब्रेसलेट्स पहना दिए, जिसकी वजह से वो हमारे खिलाफ नहीं जा सकते। अगर फिर भी अगर हमारे खिलाफ वो गए तो उन सबको हम मार देंगे। पर तभी किंग के ऊपर कोई एरो से हमला कर देता है, पर जाकिया यहाँ पे अपनी तलवार से उस एरो को ब्लॉक कर देता है। यहाँ पे जाकिया कहता है कि लगता है कोई आपको मारना चाहता है किंग। तो किंग कहता है कि बेवकूफ, तो फिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, जाके उस इंसान को पकड़ो और उसे मार दो जिसने भी मेरे ऊपर एरो से हमला किया है। तब यहाँ पे मैजिशियन कहता है मुझे यकीन नहीं हो रहा कोई आपको मारना चाहता है योर मैजेस्टी। मैंने सुना है कि किंग रांजे जो कि किंगडम ऑफ वेम्बरिंग के किंग है, वो यहाँ पे डीमंस के साथ एक अलायंस जोड़ने का प्लान बना रहे हैं। पर किंग इसे कहते हैं कि तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मैंने एक असैसिन को उसके पीछे छोड़ दिया है और वो जल्दी ही मारा जाएगा। सीन फिर दोबारा से Seiichi के यहाँ पे जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि सभी लड़कियां यहाँ पे Seiichi से मिलने के लिए आई होती है। तब यहाँ पे लुइस आ जाती है जो कि Seiichi से कुछ बात करने के लिए आई होती है और इस देख के आल्टोरियो को लगता है कि Seiichi ने एक और लड़की को पटा लिया, पर Seiichi कहता है कि वो मेरी स्टूडेंट है। वहीं पे हमें आखिर में दिखा जाता है उसी लड़की को जो कि असैसिन होती है, जिसके ऊपर अब टॉर्चर होने जा रहा होता है। और यहाँ से जो कहानी वो भी कंटिन्यू हो जाती है। अगर आप यहाँ तक देख रहे हो गाइस तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलना। मैं ऐसी वीडियो बनाते रहते हैं तो होपफुली आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो प्लीज लाइक कर देना और कमेंट कर देना, क्योंकि यूट्यूब तभी रिकमेंड करता है वीडियो, वरना वो ठंडा पड़ जाता है, क्या करे अब। और आखिर में जाते हुए क्या कहूंगा इस, मुझे पता है कि आप सब वीडियो का इंतजार कर रहे हो, मैं और मैं भी कंटिन्यू वीडियो डालने की कोशिश कर रहा हूँ, पर दूसरे चैनल पे वीडियो डालता हूँ तो इस पर थोड़ा लेट हो जाता है, पर प्लीज एडजस्ट कर लो। और हाँ गाइस प्लीज इन दोनों ही चैनल को सपोर्ट दिखाओ ताकि इन दोनों को हम और अच्छे से ग्रो कर सके और मेरी थोड़ी अर्निंग हो सके, जिससे मैं और भी वीडियो ला सकूं आपके लिए, और वो भी बेहतर वाले। और आखिर में जाते हुए क्या कहूंगा इस, thanks for watching, next video में मिलते हैं, होपफुली आप सब बढ़िया होंगे।